दोस्तों आज के इस वीडियो में हमारे पास में एक क्वेश्चन गिवन है और इसमें से हमको इस क्वेश्चन के अंदर से हमको Karl Pearson coefficient of skewness निकालना है। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग बात कर रहे हैं skewness की और kurtosis की, ठीक है। इन दोनों चीज़ों के बारे में हम लोगों को डिस्कस कर रहे हैं, यानी कि मेजर्स ऑफ शेप्स को हम लोग पढ़ रहे हैं, skewness और kurtosis के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो अभी लास्ट की वीडियो में हम लोगों ने इसके इंट्रोडक्शन पार्ट को कवर किया था और कुछ एक क्वेश्चंस को भी कवर किया था, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास में आज की इस वीडियो में कुछ एक डेटा गिवन है सिक्सटी स्टूडेंट्स का, और सिक्सटी स्टूडेंट्स के डेटा को यहाँ पर जो गिवन है उसमें से हमको Karl Pearson coefficient of skewness को निकालना है, ठीक है। तो ये आपको देखने से ही पता चले कि ये कॉन्टीन्यूअस सीरीज है, ठीक है, क्योंकि इंटरवल्स दिए हुए हैं, तो यानी कि ये कॉन्टीन्यूअस सीरीज है। और आपको पता होना चाहिए कि अगर आपको skewness निकालना होता है कार्ल पियर्सन के मेथड से, यानी कार्ल पियर्सन का कोफिशिएंट निकालना होता है skewness निकालने के लिए, तो आपको पता है वहाँ पर हमारे पास में दो फॉर्मूले होते हैं। दो फॉर्मूले में से जो फर्स्ट नंबर वाला फॉर्मूला होता है that is S K P is equals to mean X bar minus mode upon standard deviation, ये फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा था, ठीक है। और दूसरा जो फॉर्मूला होता है S K P is equals to three bracket के अंदर मीन माइनस मीडियन, ठीक है, अपॉन स्टैंडर्ड डेरिवेशन। तो ये फॉर्मूला हमारा था, दो फॉर्मूले थे हमारे, ठीक है। और इन्हीं फॉर्मूले की, यानी कि हमको यहाँ पर जो भी डेटा गिवन है इसमें से हमको तीन चीज़ें निकालनी पड़ेंगी, ठीक है। या तो आप मीन निकालो, ठीक है, मीन मीन तो आप निकालोगे ही, ठीक है, या तो आप मोड निकालो या फिर मीडियन निकालो, इन दोनों में से एक चीज़ निकालो, ठीक है, चाहे आप फिर कोई सा भी फॉर्मूला फिर लगाओ, ठीक है। तो यहाँ पर इस डेटा को देख करके मुझे ये लग रहा है कि इसको मोड निकाल करके हम लोग सॉल्व अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। और स्टैंडर्ड डेरिवेशन तो निकालना ही है, मीन तो निकालना ही, स्टैंडर्ड डेरिवेशन तो निकालना ही है। और ये आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है कि आप मोड निकाल करके इस फॉर्म इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो या फिर आप इसको मीडियन निकाल करके सॉल्व कर रहे हो, ठीक है। तो हमको यहाँ पर मोड निकालना ज़्यादा सिंपल और ईजी लगता है। मोड निकालने में कोई ज़्यादा कोई ऐसा बोले तो लफड़ा नहीं रहता है, आराम से आप इसको निकाल सकते हो मोड को, ठीक है। तो हम लोगों ने मोड को सीखा भी था और कॉन्टिन्यूस सीरीज के लिए मोड जो होता है आसानी से निकल आता है, ठीक है। उसमें जैसे हमको मीडियन निकालने के लिए उनको असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना पड़ता है, ऐसा यहाँ पर कुछ नहीं मोड निकालने के लिए, ठीक है। तो हम लोग मोड को निकाल करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम लोगों को क्या निकालना है, यहाँ पर मीन निकालना है, ठीक है। इस डेटा से हमको क्या निकालना है, मीन निकालना है, मोड निकालना है, ठीक है, और स्टैंडर्ड डेरिवेशन निकालना है। इन तीनों चीज़ों को आपको निकालना है अपने तरीके से, जैसे भी आप निकालते हो, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग निकालते हैं इसको। अब यहाँ पर देखो कि हमारे पास में हमने पूरी टेबल बना ली है। इतनी बड़ी टेबल देख करके बिल्कुल भी घबराना नहीं है आपको, ये सारी चीज़ों को अभी किनारे रखना है, इन चीज़ों से कोई मतलब नहीं, ठीक है। अभी आपको केवल क्या निकालना है, मीन निकालना है। मीन निकालने के लिए आपके पास में जो भी इंटरवल्स दिए गए हैं उसको आप लोगों ने लिख लिया, ठीक है। उससे आपने क्या निकाल ली, मिड वैल्यू निकाल ली, यानी कि twenty five plus thirty five upon two करोगे तो कितना आएगा, थर्टी आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपने क्या निकाल ली, इसकी मिड वैल्यू भी निकाल ली, ठीक है। और यानी कि यहाँ पर से आपने को जो भी एफ दिया था वो एफ यहाँ पर लिख दिया मैंने, ठीक है। और एफ निकालने के बाद में हमको पता है कि जब भी हमारे पास में आ, जब भी मतलब हमारे पास में ऐसा कुछ डेटा गिवन होता है तो हम अगर मीन निकालना होता है हमको, तो हम लोग मीन को निकालने के लिए यहाँ पर एज्यूम्ड मीन वाले फॉर्मूले को भी यूज़ कर सकते हैं, यानी शॉर्टकट जो मेथड होता है ना उसको भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो हमको पता ही है कि हमको अगर हम चाहते तो यहाँ पर से हमको क्या निकाल सकते थे, एफ एक्स निकाल करके भी सॉल्व कर सकते थे ना, F X upon sigma F X upon sigma F, इस तरीके से हम लोग भी मीन निकाल सकते थे। बट इसको हम लोगों ने इस वजह से नहीं निकाला क्योंकि हमको डी तो निकालना ही पड़ेगा, ठीक है, और एफ डी भी निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो इस वजह से हम लोगों ने इसको यहाँ पर से ऐसे ही रहने दिया। यहाँ पर हम लोगों ने क्या कर दिया, इसको शॉर्टकट वाले मेथड से हम लोगों ने यहाँ पर से इसको एक एज्यूम्ड मीन मान लिया, फिफ्टी को एज्यूम्ड मीन मान लिया एक्स में से। और यहाँ पर से हम लोगों ने क्या किया है, यहाँ पर से देखिए x माइनस ए यानी कि थर्टी माइनस फिफ्टी करोगे तो कितना आएगा, minus twenty, forty minus fifty करोगे माइनस टेन आएगा, फिफ्टी माइनस फिफ्टी करोगे जीरो आएगा, सिक्सटी माइनस फिफ्टी करोगे टेन आएगा, सेवेंटी माइनस फिफ्टी करोगे ट्वेंटी आएगा, ठीक है। तो आपको डी निकालना आता होगा। और उसके बाद में जो भी आपके पास में डी गिवन है, जो भी डी गिवन है, ठीक है, यहाँ पर मान लो माइनस ट्वेंटी है और एफ कितना है फाइव, तो इन दोनों का आपस में क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, five into minus twenty is equals to minus का हंड्रेड, ठीक है, eight into minus ten is equals to minus का एट्टी, ठीक है। तो इस तरीके से आपने सबका यहाँ पर सबमिशन निकाल लिया। सबमिशन निकालने पर आपका जो आंसर आया दैट इज़, यहाँ पर आप देख पा रहे हो सिग्मा एफ डी का जो सबमिशन आया दैट इज़ थ्री हंड्रेड ट्वेंटी और सिग्मा एफ का जो सबमिशन आया दैट इज़ सिक्सटी, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्या निकालेंगे, कैलकुलेट करेंगे मीन। और मीन को निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, शॉर्टकट मेथड से A plus sigma F D upon F. हमारे पास में सारी वैल्यूज गिवन है और हमने यहाँ पर क्या निकाल लिया, इजिली मीन निकाल लिया, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है दोस्तों, निकाल करके खुद से देखना भी है, ठीक है। ऐसा नहीं कि यहाँ पर से जो केवल मैं ऐसे ही बता दे रहा हूँ तो आपको ऐसे ही कर लेना है, आपको अपनी तरफ से निकाल करके भी देखना है, ठीक है। अपनी एक एक वैल्यूज़ को चेक करना है, उसके बाद में आपको देन आपको जो भी है आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। अपने हाथों से निकालो इसको, अपने पेन और पेपर से कि किस तरीके से आपको सारी चीज़ें अच्छे से अरेंज करके खुद से भी निकालो, ठीक है। अब हमारे पास में मीन तो निकल आया, फिर अब हमको क्या कैलकुलेट करना है, यहाँ पर से हमको मोड कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो मोड को कैलकुलेट करने के लिए हमको पता है जब भी हमारे पास में कॉन्टिन्यूअस सीरीज होती है हमको क्या करना रहता है, एक फॉर्मूला हमारे पास में होता है जिसको हम लोगों ने पहले ही अपने जब हम लोग मेजर ऑफ सेंटर टेंडेंसी पढ़ रहे थे तभी इस फॉर्मूले को पढ़ा था। और यहाँ पर हमारे पास में जो फॉर्मूला है that is L one plus F one minus F naught F O upon two F one minus F O minus F two into I, ठीक है। तो ये हमारे पास में फॉर्मूला होता है, इसको लिख करके देख लेना चार बार, आपको अच्छे से याद हो जाएगा। और याद करने के बाद में बस आपको यहाँ पर से आपको सारी जो भी वैल्यूज़ है वो पुट करनी है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले जो एल वन दिख रहा है, एल वन आपको कैसे पता चलेगा, ठीक है, एल वन आपको कैसे पता चलेगा, यहाँ पर से आपको मैंने बताया था कि जितनी भी आपके पास में एफ, एफ की वैल्यू दी गई है, ठीक है, इन सभी एफ की वैल्यू में से आप देखो सबसे बड़ा हाईएस्ट नंबर कौन सा है, तो that is मुझे दिख रहा है कि ट्वेंटी जो है सबसे हाईएस्ट नंबर है, ठीक है। तो उसके पास में मैं जाऊंगा और जो भी इंटरवल का यहाँ पर से हमको एल वन एल टू हमको मिल जाएगा, ठीक है। ये फिफ्टी फाइव क्या है, एल वन है, और ये क्या है, एल टू है, ठीक है। तो हमको दो चीज़ें मिल जाएंगी, एल वन और एल टू, ठीक है। अभी हमको क्या करना है, यहाँ से हमको एफ हमने निकाल ली, हमको यहाँ पर से एल वन एल टू मिल गया। एफ जो होगा हमारा यहाँ पर से हमको पता चल गया कि एफ क्या है, यहाँ पर से एफ, एफ वन ये है और उसके ऊपर वाला क्या होता है, एफ जीरो होता है, ठीक है। और उसके नीचे वाला क्या होता है, एफ टू होता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जो भी आपको सबसे हाईएस्ट वैल्यू मिले वो आपकी क्या होगी, एफ वन होगी, ठीक है। और उसके ऊपर वाली, ठीक है, उसके ऊपर वाली कौन सी होगी, एफ नॉट होगी, यानी कि एफ नॉट यहाँ पर कौन सी है, ये ट्वेल्व है, ठीक है। और उसके नीचे वाली वैल्यू एफ टू होगी, ठीक है। तो यहाँ पर एफ टू कौन सी है, दैट इज़ फिफ्टीन, ठीक है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर से हमको सारी की सारी वैल्यूज़ मिल गई हैं। और यहाँ पर आई की बात रही तो आई को हमको पता है कि आई क्या होता है, हमारे पास में इंटरवल्स के बीच में जो भी गैप होता है, तो यानी कि फिफ्टी फाइव में से सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव में से फिफ्टी फाइव को घटाओगे क्या आएगा, टेन टेन का यहाँ पर गैप है ना, twenty five, thirty five, thirty five, forty five, यानी कि टेन टेन का गैप है ना, तो हमको आई भी मिल गया, ठीक है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर देखा कि जो हमारा एल वन है उसको हमने लिख लिया, दैट इज़ फिफ्टी फाइव, एफ वन हमको मिल गया था, ठीक है, एफ जीरो मिल गया था। उसके बाद में यहाँ पर हम लोगों ने सारी वैल्यूज़ लिख ली। आई की वैल्यू हमको पता है कि टेन है, इंटरवल्स के बीच में गैप कितना है, दैट इज़ टेन, और इसको हमने कैलकुलेट करके हमारा जो भी मोड है उसका भी आंसर यहाँ पर से इजीली निकल आया है, ठीक है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर से it's time to calculate standard deviation. Standard deviation को कैलकुलेट करने के लिए हमको क्या, हम, हमने क्या चीज़ सीखी थी कि अगर हमारे पास में जो भी Mean है, Mean अगर हमारे पास में पॉइंट्स में आंसर आता है तो हम लोग ये वाले फॉर्मूले को अप्लाई करते हैं, ठीक है। और अगर Mean जो है हमारे पास में पॉइंट्स में आंसर नहीं आता है, अ, मतलब हम लोगों को यहाँ पर पता है कि जो भी कॉन्टिन्यूअस सीरीज़ के लिए हमारे पास में ये फॉर्मूला जो होता है वो फिक्स होता है, ठीक है। वैसे अगर पॉइंट्स में आंसर आता है तो हमको दूसरे फॉर्मूले को लगाना होता है, ठीक है। और अगर होल नंबर आता है तो उसके लिए हमको दूसरा फॉर्मूला लगाना होता है। बट यहाँ पर कॉन्टिन्यूअस सीरीज़ के लिए कुछ ऐसा नहीं है। कॉन्टिन्यूअस सीरीज़ के लिए हमको हमारे पास में फॉर्मूला ये फिक्स है, चाहे आपका पॉइंट्स में आंसर निकल करके आए जो भी Mean का होता है, चाहे यहाँ पर जो आपका Mean निकल करके आए ना, चाहे पॉइंट्स में आंसर इसका निकल करके आए या फिर होल नंबर में निकल करके आए, आपको कॉन्टिन्यूअस सीरीज अगर दी गई होगी तो कॉन्टिन्यूअस सीरीज में आपको यही फॉर्मूले को अप्लाई करना है, ठीक है। तो अब इस फॉर्मूले को अप्लाई करने के लिए आप एक चीज़ देखो कि हम लोगों ने अपने डेटा से क्या क्या निकाल लिया था। हम लोगों ने अपने डेटा से हमको यहाँ पर से एफ मिल गया था, ठीक है, उसके बाद में डी मिल गया था हमको, डी तक हमको मिला था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हमारे पास में इस फॉर्मूले में क्या पूछा है, देखो एफ डी डैश टू पूछा है। एफ डी डैश का मतलब आप समझते हो ना, D dash is equals to D upon I, ठीक है, D upon I, D dash is equals to क्या होता है, डी अपॉन आई। उसके बाद में डी डैश ही नहीं पूछा है, डी डैश का स्क्वायर भी पूछा है, ठीक है। तो डी डैश जो भी निकल करके आएगा उसका स्क्वायर भी हमको करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर से हमको क्या करना है, देखो यहाँ पर से हमको डी डैश निकालना है, ठीक है। इसी वजह से यहाँ पर मैंने क्या निकाली, एक दो लाइनें खींची हुई, ठीक है, कि हमारे सेकंड का पार्ट है। तो हमने डी डैश को निकाल लिया। डी डैश को हमको पता है कैसे निकाला जाता है, डी अपॉन आई। तो डी हमारा यहाँ पर कितना है, डी हमारा यहाँ पर है माइनस ट्वेंटी, आई कितना है, आई जो हमारे पास में इंटरवल्स के बीच में गैप है दैट इज टेन। तो माइनस ट्वेंटी अपॉन टेन करोगे तो माइनस टू आएगा, ठीक है। इसी तरीके से minus ten upon minus ten कर, माइनस टेन अपॉन टेन करोगे तो माइनस वन आएगा, जीरो अपॉन टेन करोगे तो जीरो आएगा, टेन अपॉन टेन करोगे वन आएगा, ट्वेंटी अपॉन टेन करोगे तो क्या आएगा, टू आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों को टेन टेन का डिवाइड सभी में कर करके क्या कर निकाल लेना है, डी डैश निकाल लेना है, ठीक है। डी डैश को निकालने के बाद में हमको क्या करना है, एफ डी डैश निकालना है। एफ डी का डैश का मतलब कि हमको एफ से जो हमारे पास में एफ है और जो हमने डी डैश निकाला है, ठीक है, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पर five into minus two is equals to minus का ten, eight into minus one is equals to minus का एट, ट्वेल्व इंटू जीरो तो यहाँ पर जीरो ही आंसर आएगा, ठीक है। इस तरीके से हमने एफ डी डैश निकाल लिया। अपने मन से करके देखोगे और जैसे जैसे मैं बताता जाता हूँ, बोलता जाता हूँ, वैसे वैसे अगर आप करके देखोगे तभी आपको चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। अगर आप केवल ऐसे वीडियो देखोगे तो फिर आपको नहीं समझ में आएगा। आप हो सकता है कि अभी आपको समझ में भी आ जाए, हाँ हाँ भी कर दो, लेकिन बाद में आप वो चीज़ें भूल जाओगे। तो जब तक खुद से नहीं करके देखोगे नहीं समझ में आएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर से क्या निकालना है, F D square, F D dash का स्क्वायर निकालना है। तो हमको यहाँ पर से डी डैश का स्क्वायर क्या होगा, माइनस टू और माइनस टू करोगे तो क्या आंसर निकल करके आएगा, फोर। फोर का मल्टीप्लाई किससे करवाओगे, फाइव से करवाओगे, है ना। तो फोर इंटू फाइव कितना हो जाएगा, ट्वेंटी, ठीक है। इसी तरीके से minus one into minus one is equals to one, ठीक है। और इसका एट से मल्टीप्लाई करवाओगे तो यहाँ पर से एट निकल करके आएगा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमको हर एक का यहाँ पर से क्या निकालना है, एफ डी डैश स्क्वायर। ये सारी चीज़ें मैं पहले बता चुका हूँ, इस वजह से बहुत ही डिटेल से मैं नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। तो अपने हिसाब से निकाल लेना, इन सभी का सबमिशन निकाल लेना। इसका सबमिशन आया थर्टी टू, इसका सबमिशन क्या है वन हंड्रेड एट। और हमारे पास में जब सारी वैल्यूज़ मिल जाएंगी तो हमको क्या करना है, यहाँ पर से जस्ट पुट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर से सबमिशन हमको क्या करना है, पुट करना है, ठीक है। सिग्मा एफ डी डैश का स्क्वायर हमारे पास में कितना आया था, दैट इज वन हंड्रेड एट आया था। और यहाँ पर हमको पता है एन कितना निकल करके आया था, सिक्सटी निकल के आया था। एन यहाँ पर आप देख रहे हो ना, एन कितना है, सिक्सटी है, ठीक है।
उसके बाद में सॉरी यहाँ पर देखिए कि हमारे पास में एफ डी डैश का स्क्वायर, एफ डी डैश कितना निकल कर के आया, दैट इज़ थर्टी टू, और उसका स्क्वायर लगाया तो उसका स्क्वायर लगा दिया। इसी तरीके से एन का स्क्वायर तो सिक्सटी का स्क्वायर इंटू आई की वैल्यू क्या होगी, that is ten, that will be ten. तो यहाँ पर इस तरीके से हमको इन सभी को सॉल्व कर लेना है, कैलकुलेटर ले जाना अलाउ है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको सारी वैल्यूज़ जो भी हैं वो उसको निकाल लेनी, ठीक है। तो यहाँ पर से हमने यहाँ पर से इसका standard deviation भी निकाल लिया, ठीक है। अब standard deviation को निकालने के बाद में हमको पता है कि किस तरीके से जो कार्ल पियर्सन होता है, कार्ल पियर्सन का जो भी फॉर्मूला होता है दैट इज़ यहाँ पर मोड निकालने वाला फॉर्मूला क्या होता है, mean minus mode upon standard deviation. ये तीनों ही वैल्यू हमको, ये तीनों ही सो सॉरी यहाँ पर हमको तीनों ही वैल्यू मिल चुकी है और तीनों वैल्यू को मिलने के बाद में हमने जस्ट क्या करना है, सिंपली वैल्यूज़ को पुट करना है और हमको आंसर निकाल लेना है। तो हमको जो आंसर आ रहा है माइनस का जीरो पॉइंट फोर वन एट। अगर आपका इसके आगे पीछे भी कुछ पॉइंट्स में ऐसे ही कुछ आंसर आ रहा है, ठीक है, तो भी आपका वो राइट होगा, ठीक है। तो इतना बड़ा कैलकुलेशन था, जब तक आप इसको करोगे नहीं तब तक आपको समझ में नहीं आएगा। पीडीएफ का जो भी लिंक होगा ना क्वेश्चन का, वो मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और इसके साथ ही साथ में वीडियो पसंद आए तो उसको ज़रूर से लाइक भी कर दीजिएगा, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और साथ में अ, दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आगे के और भी चीज़ों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो कोई भी दिक्कत हो तो उसको भी कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, ठीक है। तो आई थिंक कि आपको क्लियर होगा। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thank you and bye.